अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सभी लोगों को खुश व आबाद हंसता मुस्कुराता रखे। शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम से जो दोनों जहानों का परवरदिगार है। आज हम आपके लिए matar pulao की बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी लेके आए हैं। बहुत ही अनोखे अंदाज से हम बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो इस तरीके से आप ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आपके घर वालों को भी बेहद पसंद आएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक गुजारिश है कि अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो देख के लाइक भी कर दिया करें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने एक किलो चावल लिया है। बासमती चावल को हमने दो घंटे पहले भिगा दिया था और एक किलो हमने बहुत ही ताज़ी हरी सी मटर फली लेके उसको छील लिया है। गाजर के कुछ स्लाइस कर लिए हैं और शिमला मिर्च लाल वाली और हरी वाली को हमने स्लाइस करके ले लिया है। यहाँ पे हमने गाजर को कुछ थोड़े से डाइस में कट कर लिए हैं, छोटे से टुकड़े में। और कुछ गरम मसाले हैं, तेज़पत्ता, दालचीनी, शाहजीरा और सफ़ेद वाली इलायची है, थोड़ी सी काली मिर्च है, दो फूल बादियान है और थोड़ी सी लौंग है। यहाँ पे हमने प्याज का बिरिस्ता लिया है। अगर प्याज का बिरिस्ता ना हो तो आप इसकी जगह पे दो प्याज का बिरिस्ता बना सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे हमने भगोना गर्म होने के लिए रख दिया था और उसमें हम तेल डाल रहे हैं। तेल अपनी पसंद के हिसाब से डालें, वैसे तेल बहुत कम डालेंगे तो चावल अक्सर आपस में चिपक जाते हैं, थोड़ा सा तेल रहता है तो अच्छे से चावल खिले खिले से बनते हैं। तो सबसे पहले हमने इसमें गाजर को जो स्लाइस किए हुए थे उसको हमने डाल दिया है और इसको हम फ्राई करेंगे लगभग एक मिनट तक। गाजर थोड़ा हार्ड होता है इसलिए हमने पहले गाजर को डाल लिया है और हम इसको फ्राई कर लेंगे एक मिनट तक। तो देखिए एक मिनट तक हमने इसे फ्राई कर लिया है। तो इसमें हम शिमला मिर्च डाल देते हैं और शिमला मिर्च डाल के अब हम एक मिनट तक और फ्राई करेंगे और आंच को हमने थोड़ा सा तेज़ ही रखना है। बहुत ही अच्छी सी क्रिस्पी सी हमारी सब्जियां फ्राई भी हो जाएंगी और काफ़ी खूबसूरत कलर हो जाता है जब हम फ्राई कर देते हैं। इस तरीके से फ्राई करके जब हम गार्निशिंग में इस्तेमाल करेंगे तो काफ़ी खूबसूरत लुक भी आएगा और काफ़ी टेस्टी भी बनेगा। तो देखिए हमने फ्राई करके इसको निकाल लिया है। बस फटाफट से हमने इसको निकाल लेना है और इसी तेल में अब हम शामिल करेंगे गरम मसाला। गरम मसाले को हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे, बस हल्की सी खुशबू आने लगे। आंच को हमने अब थोड़ा सा लो कर देना है और इसमें देखिए हमने कटी हुई जो डाइस की हुई गाजर थी उसको शामिल कर दिया। थोड़ा सा फ्राई करने के बाद हमने इसमें अपनी मटर को शामिल कर दिया और इसी के साथ हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी शामिल करेंगे। एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल हम करेंगे और खुशबू आने तक हम इसे भून लेंगे। खुशबू आने तक भूनने के बाद हमने इसमें थोड़ी सी प्याज भी डाल देनी है। प्याज का बिरिस्ता जो हमने लिया था एक हिस्सा हमने इसमें डाल दिया है और दो हिस्सा हमने गार्निशिंग के लिए बचा के रखा है और दो चम्मच हमने यहाँ पे नमक इस्तेमाल किया है।
देखिए काफ़ी अच्छे से भुन गया है, काफ़ी अच्छी सी खुशबू आ गई है। तो इसमें हम पानी डाल रहे हैं। वैसे हमने यहाँ पे गर्म पानी का इस्तेमाल किया है, नॉर्मल पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे तो आपकी रेसिपी जल्दी तैयार हो जाएगी। नॉर्मल पानी आप इस्तेमाल करेंगे तो थोड़ा सा आपको वही पानी को खौलाना होगा इसके साथ। तो यहाँ पे पानी हमने डाला है और डालते ही पकने लगा है, लेकिन फिर भी हम ढक्कन लगाएंगे और एक मिनट तक हम इसे पकने देंगे ताकि हमारे मसालों का फ्लेवर अच्छे से पानी में आ जाए। बस एक मिनट तक हमने ढक्कन लगा के पका लिया है। अगर पानी बॉयल वाला नहीं डालें तो आपको इतनी देर तक पकाना है कि पानी बॉयल हो जाए अच्छे से। देखिए बस हमने इसमें फटाफट से अपना चावल शामिल कर दिया है। पानी चेक करने का एक तरीका ये भी है कि जब भी आप चावल डालें तो उससे एक इंच ऊपर तक पानी रहना चाहिए। देखिए अच्छे से पानी हमने इसमें डाल के और इसे ढक्कन लगा दिया है। ढक्कन लगा के हम इसे छः से सात मिनट तक पकाएंगे, लेकिन बीच में एक आध बार चेक कर लेते हैं, इसको चला लेते हैं। लगभग आधे से ऊपर पक चुका है तो हम यहाँ पे अब फिर तीन मिनट के लिए ढक्कन लगाएंगे ताकि बिल्कुल अच्छे से अंदर तक खिले खिले से हमारे चावल बन जाएं। हमारे चैनल पे आपको बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ईजी रेसिपीज़ मिल जाएंगी, तो आपने हमारे चैनल का विजिट भी कर लेना है। तो देखिए तीन मिनट हो चुका है, जिस तरीके का चावल हमको तैयार चाहिए था उतना हो चुका है। बहुत ही अच्छे से खिला खिला सा हमारा चावल बन चुका है, बस हल्की सी जो कसर है। तो यहाँ पे हम केवड़ा वाटर डाल रहे हैं और हमने अब इसे दो से तीन मिनट के लिए दम लगाना है। तो हम यहाँ पे ढक्कन लगा के दम लगा देते हैं। वीडियो इस स्टेज पे आके अगर ज़रा भी अच्छा लगा हो तो आप फटाफट से इसे लाइक कर दें। माशाल्लाह काफ़ी खुशबूदार, काफ़ी लजीज, देखिए कितना देखने में भी कितना खूबसूरत सा हमारा matar pulao तैयार हो चुका है। तो आइए फटाफट से हम इसे निकाल लेते हैं। हमने प्लेट में सर्व नहीं करना है, आज हम टिफ़िन में भेजने वाले हैं, तो इसलिए हम इसे फटाफट से अपने टिफ़िन में निकाल लेते हैं। और इसके ऊपर हम गार्निश कर देंगे प्याज के बिरिस्ते और अपनी फ्राई की हुई सब्जियों को। आप जब भी बनाएं तो कमेंट करके अपना फीडबैक हमें लाजमी दें और कोई भी बात समझ में ना आए तो कमेंट करके लाजमी पूछ लिया करें। आपका कमेंट करना हमें बहुत ही अच्छा लगता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर इस चैनल पर नए हैं तो आपसे मेरी दरख्वास्त है कि आपने चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार लाजमी देना है। साथ में लगा हुआ बेल का आइकन भी प्रेस कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अल्लाह ताला आप लोगों को जज़ाए खैर दे, आप लोगों के रिज़्क में उमर बरकत अता फरमाए, आप लोगों की ज़िंदगियों में सुकून और मोहब्बत अता फरमाए। शबीना को भी दुआओं में याद रखें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह ऐसी किसी मज़े और टेस्टी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।